हेलो एवरीवन, आज के लेसन में हम 20 Money Related वर्ड्स को डिस्कस करेंगे, यानी कि पैसों से रिलेटेड वर्ड्स को डिस्कस करेंगे, उनके हिंदी मीनिंग्स भी देखेंगे, साथ ही साथ हम सेंटेंस को सेंटेंसेस को भी डिस्कस करेंगे। मनी यानी कि इसका मतलब पैसा, करेंसी मुद्रा, जैसे डॉलर, रुपया, टाका, रुबल, कैनेडियन डॉलर, येन, तो ये सब क्या है, करेंसीज है। कैश का मतलब होता है नकद, बैंक को हिंदी में बैंक बोलते हैं, सेविंग्स होता है बचत, इन्वेस्टमेंट निवेश करना, लोन ऋण, क्रेडिट उधार, डेबिट को हम डेबिट ही बोलते हैं, इनकम आय, एक्सपेंसेस खर्च, बजट को हम बजट बोलते हैं, इंटरेस्ट ब्याज, प्रॉफिट लाभ, लॉस नुकसान, वेल्थ संपत्ति, टैक्स कर, मॉर्गेज बंधक, मॉर्गेज टी साइलेंट है यहाँ पे, सैलरी वेतन, डोनेशन दान। अब हम इनके सेंटेंस को देखते हैं। I need to withdraw some cash from the bank, मुझे बैंक से कुछ नगद निकालने की ज़रूरत है। He has a good savings account, उसके पास एक अच्छा बचत खाता है। Investing in mutual funds is a wise decision, mutual fund में निवेश करना एक बुद्धिमान निर्णय है, एक अच्छा डिसीजन है, फैसला है। She took a loan to start her business, उसने अपने व्यवसाय की शुरुआत के लिए एक ऋण लिया, लोन लिया। My credit score has improved this year, तो जो मेरा उधार स्कोर है इस साल का वो सुधर गया है। I use my debit card for everyday expenses, मैं हर दिन के जो खर्च होते हैं, जो दैनिक खर्चों के लिए अपना डेबिट कार्ड का उपयोग करता हूँ। डेबिट कार्ड सिंपल है, आपके अकाउंट में जितने भी पैसे हैं और जो आपका बैंक अकाउंट एटीएम कार्ड होता है, आप उससे पैसे निकालते हैं तो उसको हम बोलते हैं debit card. His income has increased significantly this year, उसकी आय इस साल काफ़ी बढ़ गई है। Managing expenses within the budget is important, budget के अंदर खर्चों का मैनेजमेंट करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The bank offers competitive interest rates, bank competitive interest rate देता है, यानी कि मार्केट में सबसे अच्छा। He made a good profit from his business venture, उसने अपने बिजनेस से बहुत अच्छा लाभ कमाया है।
Unfortunately the company suffered a loss last quarter. दुर्भाग्यवश कंपनी को पिछली तिमाही में नुकसान हुआ। He has accumulated a lot of wealth over the years. उसने वर्षों में काफ़ी संपत्ति जमा की है। एक्यूमुलेट का मतलब होता है जमा करना। Paying taxes is a civic duty. कर देना नागरिक का कर्तव्य है। They took a mortgage to buy their dream home. उन्होंने अपने सपनों के घर को खरीदने के लिए मॉर्गेज लिया, यानी कि लोन लिया। यहाँ पे बंधक लिखा हुआ है, पर उसने अपने सपनों के घर खरीदने के लिए क्या लिया? Mortgage. She received a salary hike this month. इस महीने उसने वेतन में बढ़ोतरी मिली, यानी कि उसको जो सैलरी थी उसमें थोड़ा सा इजाफा हुआ, बढ़ावा हुआ। He made a generous donation to the charity. उन्हें चैरिटी को एक उदार दान दिया, यानी कि बहुत सारे पैसे दिए चैरिटी में। She started a small business with her savings. उसने अपनी बचत के साथ एक छोटे व्यवसाय की शुरुआत की। The interest rate on home loans has decreased. जो घर के ऋण हैं उस पर जो ब्याज दर है वो क्या हो गई? कम हो गई है। We need to review our investment portfolio. हमें अपने निवेश पोर्टफोलियो की समीक्षा करनी चाहिए, देखना चाहिए कि हम जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो घट रहा है या बढ़ रहा है। She won a scholarship for her academic achievements. उसने अपनी शैक्षिक उपलब्धियों के लिए एक छात्रवृत्ति जीती, यानी कि वो पढ़ने में बहुत अच्छी है इसलिए उसको क्या मिली? एक स्कॉलरशिप मिली। स्कॉलरशिप का मतलब होता है जब आपको पैसे दिए जाते हैं और आपको पढ़ाई के लिए कोई खर्च नहीं करना पड़ता, उसको बोलते हैं स्कॉलरशिप। तो ये जो सारे वर्ड्स थे और जो सेंटेंसेस हैं ये हैं Money Related. तो जब भी आप Money Related बात करो तो आप इन सेंटेंस का यूज़ कर सकते हैं अपने डेली कॉन्वर्सेशन में। और ज़्यादा लेसन्स के लिए आप मेरे Blog पे जाइए, the love English dot com, वहाँ पे आपको हर एक टॉपिक पे बहुत सारे लेसन्स मिल जाएंगे ईजी लैंग्वेज में। मैं मिलता हूँ आपसे नए लेसन।